हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं Vinayak Tinglu आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning Vinayak Tinglu में। आज का जो मेरा टॉपिक रहेगा वो रहेगा safe mode का। आप अपने PC या Laptop को कैसे safe mode में enable कर सकते हैं और कैसे डिसेबल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने PC या Laptop को दो तरीकों से safe mode में ला सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। जो पहला तरीका है वो रहेगा कुछ इस तरीके से। एडवांस बूट ऑप्शन जो होते हैं आपके, वो आपको enable करने पड़ते हैं आपके स्टार्टअप पे। मतलब जब आप अपने PC या Laptop को ऑन करते हैं तो वहाँ पे आपको कंटिन्यूस प्रेस करते रहना है F8 की को। जब आप F8 की को प्रेस करते रहेंगे तो आपके सामने एडवांस बूट ऑप्शंस खुल जाएंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे। इसमें आपको इस safe mode पे जाके एंटर की को प्रेस करेंगे। जब आपने हाईलाइट किया होगा safe mode को, जब आप ये करेंगे तो आपका PC या Laptop safe mode पे एक्टिवेट हो जाएगा और ऑन भी हो जाएगा। पर उसको डिसेबल करने के लिए आपको कोई और प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि जब आप उसको डिसेबल करना चाहेंगे तो आप सिंपली क्या करेंगे, आप अपने PC या Laptop को रीस्टार्ट करेंगे। जब वो रिस्टार्ट होकर फिर से वो आपके सामने ओपन हो जाएगा तो वो एक नॉर्मल मोड पे होगा, ना ही कि safe mode पे होगा। तो I hope आप ये एक तरीका तो समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दूसरे तरीके की। दूसरे तरीके में अगर आपको safe mode एक्टिवेट करना है या आपका PC या Laptop safe mode में एक्टिवेट हो चुका है और आप उसको नॉर्मल मोड में एक्टिवेट करना चाहते हैं, तो आप विंडो प्लस आर की को प्रेस करेंगे, जिससे रन कमांड ओपन हो जाती है और आप यहाँ लिखेंगे एम एस कॉन्फ़िगर। आप जैसे अपने एम एस कॉन्फ़िगर लिखेंगे, आपने एंटर की को प्रेस करना है या ओके पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपके सामने सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन खुल जाएगी कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपने यहाँ कहीं नहीं छेड़ना है, क्योंकि मेरा आप देख सकते हैं पहले ही नॉर्मल मोड पर है। आपका जब safe mode पे होगा तो आप बूट्स पे जाएंगे और बूट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा सेफ बूट। आपने इसको enable करके रखा हुआ कुछ इस तरीके से, आपने इसको डिसेबल कर देना है। जैसे आप इसको डिसेबल करेंगे, आप अप्लाई करेंगे एंड फाइनली ओके करेंगे तो आपका safe mode हट जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि safe mode आप लगाना चाहते हैं तो आपने इसको enable करके अप्लाई करके ओके करना है। उसके बाद ये आपसे रीस्टार्ट मांगेगा और जैसे आप इसको रीस्टार्ट कर देंगे, आपका PC जब नेक्स्ट टाइम ऑन होगा रिस्टार्ट होने के बाद, तो वो जो मोड होगा वो safe mode होगा। और अगर आपको वो safe mode अब हटाना होगा तो आपको सिंपली फिर से वो नहीं करना है कि आप सोचेंगे मैं रिस्टार्ट करूंगा तो वो हट जाएगा, जो कि मेथड वन में हुआ था। आपने फिर से विंडो आर की को रन कमांड को ओपन करके एम एस कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद उधर फिर से आपने बूट पे जाना पड़ेगा और यहाँ से इसको डिसेबल करना पड़ेगा। जब आप इसको यहाँ पे डिसेबल करेंगे, उसके बाद आप ओके करेंगे, ये फिर से वन टाइम रिस्टार्ट मांगेगा। उसके बाद ही आपका PC या Laptop नॉर्मल मोड में चलेगा। तो I hope आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Thanks for watching the video.